हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है lochan academy में। मैं neha Bhardwaj. चलिए शुरू करते हैं current affairs के आज के क्विज सीरीज को। इस सीरीज के पहले प्रश्न है, हाल ही में भारत अफगानिस्तान ने किसके विकास के लिए पांच समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस हैं शैक्षिक बुनियादी ढांचा, सौर ऊर्जा संयंत्र, सड़क परिवहन और सिंचाई तंत्र। तो दोनों देशों के बीच अफगानिस्तान के चार प्रांत फराह, नुरिस्तान, कपिसा और बदख्शान में शिक्षा बुनियादी ढांचे के विकास के लिए पांच समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और ये समझौते जो हैं अफगानिस्तान में भारत सरकार की ओर से कार्यान्वित उच्च प्रभाव सामुदायिक विकास परियोजना के तहत हुए हैं। भारतीय दूतावास के अनुसार भारत सरकार अफगानिस्तान के लोगों और सरकार की राष्ट्रीय प्राथमिकताओं के आधार पर भारत अफगानिस्तान विकास साझेदारी को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है। तो इसका आंसर है शैक्षिक बुनियादी ढांचा। अगले प्रश्न को जानेंगे। वन महोत्सव पर उत्तर प्रदेश में एक दिन में कितने पौधे लगाए गए? ऑप्शंस 45 करोड़ से अधिक, 55 करोड़ से अधिक, 65 करोड़ से अधिक और 25 करोड़ से अधिक। तो उत्तर प्रदेश में एक ही दिन में 25 करोड़ से अधिक पौधे रोपे गए और एक नया रिकॉर्ड बनाया गया। उत्तर प्रदेश सरकार ने वन महोत्सव अभियान के लिए 201 किस्मों की पहचान की, जिसमें से आयुर्वेदिक पौधे थे, फल, अन्य पर्यावरण के अनुकूल विविधता शामिल वाले पौधे थे। 2019 में उत्तर प्रदेश में 22 करोड़ पौधे लगाए गए थे, 2018 में 11 करोड़ पौधे लगाए गए और 2017 में 5 करोड़ पौधे लगाए गए। तो ये अभियान चलता चला आ रहा है और वन महोत्सव के तहत आयोजित बृहत पौधारोपण कार्यक्रम के मिशन जो है इसमें पौधारोपण 2020 का शुभारंभ किया गया। प्रदेश भर में वृक्षारोपण के साथ जियो टैगिंग की भी सुविधा जारी की गई। तो इसका आंसर क्या हो गया? 25 से अधिक। अगले प्रश्न को जानेंगे। हाल ही में पीएम मोदी ने कौन से चैलेंज को लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं सकल सार्थक प्रतियोगिता, एमएसएमईज प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता, आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन, अधिक उत्पादकता के लिए डिजाइन। तो इस चुनौती का जो उद्देश्य है वो है टेक और स्टार्ट समुदायों को विश्व स्तरीय मेड इन इंडिया ऐप्स बनाने के लिए प्रोत्साहित करना। तो हाल ही में पीएम मोदी ने आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज की शुरुआत की है। चुनौती के तहत आठ श्रेणियों में एप्लीकेशन विकसित करने के लिए इनोवेटर्स को आमंत्रित किया जाएगा इसमें, और IT मंत्रालय जो है उसको दो चरणों में चलाएगा। पहले चरण में मौजूदा ऐप को प्रोत्साहित किया जाएगा और नए ऐप विकसित किए जाएंगे। इस चुनौती को ministry of electronics and IT और अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग मंत्रालय की संयुक्त साझेदारी से शुरू किया जाएगा। तो इसका आंसर हो गया आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने वकीलों के लिए तीन हजार की मासिक स्टाइपेंड की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, बिहार, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर क्या होगा? तो तमिलनाडु सरकार ने वकीलों के लिए एक नया युवा अधिवक्ता मासिक भत्ता योजना शुरू की है। मुख्यमंत्री अधिवक्ता कल्याण योजना में राज्य सरकार जो है वो युवा वकीलों को भरण पोषण आदि के लिए मिलने वाली आर्थिक सहायता के रूप में तीन हजार रुपये प्रति माह प्रदान करेगी। तमिलनाडु राज्य सरकार योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए प्राप्त वकीलों के लिए एक ऑनलाइन आवेदन सुविधा शुरू करेगी। आवेदन की ऑनलाइन प्रक्रिया जल्द ही टीएन राज्य सरकार द्वारा शुरू होगी, जिसमें युवा वकील इस योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। राज्य सरकार तीन दशकों से अधिक समय से एक अधिवक्ता कल्याण योजना को लागू कर रही है। तमिलनाडु युवा अधिवक्ता मासिक भत्ता योजना के तहत दी जाने वाली तीन हजार रुपये की स्टाइपेंड राशि का भुगतान उनके पहले दो वर्षों के अभ्यास के दौरान किया जाएगा। तो इसका आंसर हो गया तमिलनाडु। अगले प्रश्न को जानेंगे। इंटेल कैपिटल ने जियो प्लेटफॉर्म्स में ग्यारहवां निवेशक बनने के लिए कितने रुपए का निवेश किया है? ऑप्शंस हैं 124 करोड़ रुपए, 679 करोड़ रुपए, 2445 करोड़ रुपए और 1894 करोड़ रुपए। तो इसको जानेंगे। तो इंटेल कैपिटल ने जियो प्लेटफॉर्म में ग्यारहवां निवेशक बनने के लिए 1894 का निवेश किया है। इसके साथ ही इंटेल कैपिटल दो महीनों में ही आरआईएल दूरसंचार और डिजिटल कारोबार में लगभग हिस्सेदारी लेने वाला ग्यारहवां निवेशक बन गया है। अब इंटेल कैपिटल द्वारा निवेश जो है वो 0.39% की इक्विटी हिस्सेदारी में बदल जाएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने जियो प्लेटफॉर्म्स में लगातार कंपनियों की ओर से निवेश बढ़ता ही जा रहा है, जिससे इंटेल कैपिटल जियो प्लेटफॉर्म में निवेश करने वाली बारहवीं कंपनी हो गई है। और इसके साथ ही साथ इसमें कितना कुल निवेश हुआ है यहाँ पे मेंशन किया गया है, इसको आप देख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो गया? 1894 करोड़ रुपए। अगले प्रश्न को समझेंगे। केरल ने कोविड 19 के कारण नौकरी गंवाने वाले प्रवासियों के लिए कौन सी प्रोजेक्ट की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं केरल नौकरी guarantee project, dream Kerala project, Kerala job for project जो फेयर प्रोजेक्ट है, और केरल एम्प्लॉयमेंट प्रोजेक्ट। इसको चलिए समझते हैं। तो केरल सरकार ने कोविड 19 के कारण नौकरी गंवाने वाले प्रवासियों के लिए ड्रीम केरल प्रोजेक्ट की घोषणा की है। परियोजना का क्या उद्देश्य है? तो प्रवासियों के पुनर्वास और राज्य के समग्र विकास का समर्थन करता है ये।
परियोजना को राज्य सरकार के विभिन्न विभागों द्वारा संयुक्त रूप से लागू किया जाएगा। यह जनता को राज्य के भविष्य पर सुझाव और विचार देने का अवसर प्रदान करेगा। साथ ही साथ ड्रीम केरल प्रोजेक्ट के माध्यम से न केवल वापसी करने वाले और प्रवासियों को पुनर्वास प्रदान किया जाएगा, बल्कि परियोजना की सफलता, विशेषज्ञता, कौशल और लौटने वाले केरलवासियों के ज्ञान पर निर्भर करेगी। परियोजना का समन्वय केरल सरकार के विभिन्न विभागों के माध्यम से किया जाएगा। केरल के मुख्यमंत्री पिनारई विजयन ने 100 दिन के अंदर, मतलब भीतर, परियोजना के सफल क्रियान्वयन का लक्ष्य निर्धारित किया है। तो इसका आंसर क्या हो गया? केरल में भी कौन सी योजना चल रही है? तो ड्रीम केरल प्रोजेक्ट किसके लिए? जो नौकरी गंवाने वाले प्रवासी हैं उसके लिए ये योजना लेकर के सरकार आई है। अगले प्रश्न को जानते हैं। तो भारत में कोरोना वायरस कोविड 19 के सबसे बड़े अस्पताल के वार्ड के नाम हाल ही में किसके नाम पर रखने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है कानपुर में शहीद पुलिसकर्मियों के नाम पर, गलवान घाटी में शहीद सैनिकों के नाम पर, पुलवामा में शहीद सैनिकों के नाम पर और पठानकोट में जो शहीद हुए हैं सैनिक उनके नाम पर। तो ऑप्शंस हैं कि दिल्ली में छतरपुर में स्थित इस अस्पताल में एक साथ दस हजार मरीजों को रखने की क्षमता है। इतना बड़ा ये हॉस्पिटल बनाया गया है। कोविड केयर सेंटर में कई वार्डों के नाम गलवान घाटी में शहीद सैनिकों के नाम पर रखे गए हैं। रक्षा अनुसंधान और विकास संस्थान जो है डीआरडीओ ने अस्पताल के आईसीयू और वेंटिलेटर वार्ड का नाम कर्नल बी संतोष बाबू के नाम पर रखा है। अस्पताल जो है वो लगभग 20 फुटबॉल मैदान के आकार जितना बड़ा है। और ये भी बता दें कि इस अस्पताल को दुनिया की जो सबसे बड़ा कोविड अस्पताल बताया जा रहा है। और इस सेंटर में अगर साइज़ की बात करें तो यह 1700 फीट लंबा और 700 फीट चौड़ा है। इस अस्पताल के मैनेजमेंट की जिम्मेदारी 2000 से ज़्यादा आईटीबीपी जवानों के पास है। तो इसका आंसर क्या हो गया? गलवान घाटी के शहीद सैनिकों के नाम पर रखा गया है। अगले प्रश्न को जानते हैं। कौन सा राज्य सरकार राज्य में महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों को दिखाने के लिए 24 घंटे का टीवी चैनल लॉन्च करने वाला है? ऑप्शंस है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और उड़ीसा। तो तमिलनाडु सरकार ने राज्य में महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों को दिखाने के लिए 24 घंटे का टीवी चैनल लॉन्च करने वाला है। राज्य सरकार ने पहले ही नए 24 घंटे के टीवी चैनल, क्या नाम है उसका, थिरुकोविल के ट्रायल रन शुरू कर दिए हैं, जो महत्वपूर्ण मंदिरों का प्रदर्शन जिसमें होगा। चैनल को 8.77 करोड़ रुपए की अनुमानित कीमत पर लॉन्च किया जाएगा और इस टीवी चैनल को जल्द ही एचआरसीई विभाग की नई पहलू के तहत इसको लॉन्च किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया? तमिलनाडु।
अगले प्रश्न को समझेंगे, किस राष्ट्र ने एक नया जासूस उपग्रह स्पाइस सैटेलाइट लॉन्च किया है? ऑप्शन है इराक, अफगानिस्तान, इजराइल और ओमान। तो इसका आंसर क्या होगा? इजराइल इसका आंसर होगा। इजराइल ने नया जासूसी उपग्रह लॉन्च किया है। इससे क्षेत्र में खतरों की निगरानी में आसानी होगी। इजराइल में करीब दो दशक से इस तरह के उपग्रह प्रक्षेपित किए जा रहे हैं और ओफेक 16 इसी जासूसी बेड़े में शामिल हो गया है। उपग्रहों के सभी समूहों का इस्तेमाल देश के लिए किसी खतरे की निगरानी करने में किया जाता है। साथ ही साथ इजराइल ने क्या किया है कि ये हालांकि इसकी पुष्टि नहीं की है कि अभियान में अभी कितने उपग्रह शामिल हुए हैं। ईरान और इजराइल में पुरानी शत्रुता है और यह इस्लामिक रिपब्लिक पर परमाणु हथियार विकसित करने की कोशिश का आरोप लगाता रहा है। इस प्रकार इसका आंसर क्या हो गया? इजराइल। इस सीरीज के अंतिम प्रश्न को समझते हैं। बुनकर सम्मान योजना किस राज्य ने शुरू की है? ऑप्शन है कर्नाटक, मिजोरम, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश। तो हाल ही में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने बुनकर सम्मान योजना शुरू की है। इस योजना के तहत राज्य में उन्नीस हज़ार सात सौ चौहत्तर हथकरघा बुनकरों को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के माध्यम से दो हज़ार रुपये की वार्षिक वित्तीय सहायता मिलेगी। राज्य सरकार ने कार्यक्रम के तहत 10.96 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। साथ ही साथ सेवा सिंधु सॉफ्टवेयर के साथ पंजीकृत अभी चालीस हज़ार छः सौ चौंतीस हथकरघा बुनकर हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? कर्नाटक। तो ये थे आज के करंट अफेयर्स सीरीज के क्वेश्चन आंसर्स। ये आने वाले एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हमारे lochan academy को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें। साथ ही डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दिए गए हैं, जहां ज्वाइन करके इस क्वेश्चन आंसर्स जो क्विज हैं इसका पीडीएफ फाइल ले सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.